Guys, Prayer before birth ये पोयम लिखी है louis macneice ने। पोयम का सेंट्रल आइडिया ये है कि आजकल सोशल लाइफ या फिर सामाजिक जीवन कितनी बुरी परिस्थिति में है, उसी वजह से एक अनबॉर्न बेबी भगवान से प्रोटेक्शन माँगता है। कौन कौन सी चीज़ों से वो प्रोटेक्शन माँगता है वो हम इस पोयम में देखेंगे। सो लेट्स स्टार्ट. वो कहता है मैं अभी पैदा नहीं हुआ हूँ, I am not yet born, oh hear me, मुझे सुनो। Let not the blood sucking bat or the rat or the stoat or the club footed ghoul come near me. जो खून चूसने वाले चमगादड़, बैट यानी चमगादड़, रेट यानी चूहे और क्लब फुटेड घोल यानी कि जीते जागते जो भूत है उसको मेरे से दूर रखना। फिर वो दूसरी स्टांजा में कहता है I am not yet born, console me, यानी कि मैं अभी पैदा नहीं हुआ हूँ, मुझे सांत्वना दो। कंसोल यानी सांत्वना दो। I fear that the human race may with tall walls wall me, यानी कि मुझे डर है कि मानव जाति ये जो धर्म की दीवारें बनाती है उसके साथ साथ मुझे भी दीवार बना सकती है। With strong drugs dope me, यानी कि स्ट्रॉन्ग मेडिसिन देकर मुझे कमज़ोर बना सकती है। With wise lies lure me, यानी कि बुद्धिमान लोग मुझे झूठ बोलकर लुभा सकते हैं, फंसा सकते हैं। On black racks rack me in blood baths roll me, यानी कि मुझे खून में भी डुबो सकते हैं। फिर तीसरी स्टांजा में वो कहता है I am not yet born, provide me, यानी कि मैं अभी पैदा नहीं हुआ हूँ, मुझे दीजिए, मुझे प्रदान कीजिए। कौन कौन सी चीज़ें वो मांग रहा है? सबसे पहले कहता है मुझे दुलारने के लिए, प्यार करने के लिए पानी दीजिए, या फिर हम कह सकते हैं कि पानी के साथ उसे एंजॉय करना है। फिर कहता है मेरे लिए घास उगाइए और बातें करने के लिए ट्रीज दीजिए। फिर वो कहता है स्काई टू सिंग मी, यानी कि गाने के लिए मुझे स्काई आकाश दीजिए, birds and a white light. फिर कहता है और अच्छे विचारों के लिए, ऊँचे विचारों के लिए बर्ड्स दीजिए, जो मेरे माइंड में जब बुरे विचार आए तब मुझे गाइड कर सके। फिर वो कहता है फोर्थ स्टांजा में मैं अभी पैदा नहीं हुआ हूँ, मुझे माफ़ कर दीजिए, फॉरगिव मी। वो किस वजह से माफ़ी मांग रहा है? मैं अभी पैदा नहीं हुआ हूँ, मुझे माफ़ करना, ऐसा कहता है। उसके लिए जो पाप मैं दुनिया में आके करूँगा, मेरे शब्द जब मैं बोलूँगा, मेरे विचार जब मैं सोचूँगा, अगर उससे किसी को परेशानी हो तो मुझे माफ़ करना। फिर वो कहता है my treason engendered by traitors beyond me. अब बच्चे को यकीन है कि ये दुनिया उससे ज़रूर देशद्रोह भी करवाएगी, और बच्चा कहता है कि पहले वो मेरे हाथों से किसी की हत्या करवाएँगे और बुरे कर्मों के कारण मैं मर जाऊंगा और आखिर में वो तो खुशी से जिएंगे।
फिर वो कहता है I am not yet born rehearse me यानी कि मैं अभी पैदा नहीं हुआ हूँ। वो भगवान से कहता है कि मेरा पूर्वाभ्यास करो रिहर्सल करो, यानी कि दुनिया जैसा मेरे साथ करेगी, वैसा आप करो जिससे मुझे आदत लग जाए ये सब चीज़ों की। दुनिया मेरे साथ खेल खेलेगी, वैसे ही आप मेरे साथ खेलिए। मुझे इशारों में समझना सिखाइए। फिर वो कहते हैं, बूढ़े लोग मुझे व्याख्यान देंगे, यानी कि भाषण देंगे, नौकर लोग भी मुझे परेशान करेंगे, पहाड़ मुझ पर हंसेंगे, प्यार करने वाले मेरे पर हंसेंगे। सफ़ेद लहरें मुझे मूर्ख बनाने के लिए बुलाएगी, ताकि जब मैं उसके नज़दीक जाऊँ तो मुझे डुबा दे दरिए में। रेगिस्तान मुझे मारने के लिए बुलाएगा, भिखारी मैं जब भीख दूँगा तब नहीं लेंगे, और आखिर में गिफ्ट के तौर पर मेरे ही बच्चे मुझे शाप देंगे। फिर वो कहते हैं भगवान से I am not yet born मैं अभी भी जन्मा नहीं हूँ, मुझे सुनिए। Let not the man who is beast or who thinks he is God come near me यानी कि जो जानवर ऐसा सोचते हैं कि मैं भगवान हूँ, उसको मेरे से प्लीज़ दूर रखिएगा। फिर अगली स्टांजा में वो कहते हैं, भगवान मुझे ऐसी ताकत से भर दो ताकि जब ये दुनिया मेरी मानवता को मिटाने आए तो मैं उनका सामना कर सकूँ। ये लोग मुझे घसीटेंगे और मशीन में एक दलदल बना देंगे और आखिर में मुझे मार के मेरे ऊपर इधर उधर पानी बिखेरेंगे, यानी कि जीवित करने का ढोंग करेंगे। भगवान से ऐसी ऐसी बातें कर रहे। देखिए, कोई छोटा बच्चा ऐसा नहीं कह सकता, बट पोएट है वो समाज में एक अवेयरनेस लाना चाहते हैं कि आज की स्थिति क्या है, उसे हमें सुधारने की ज़रूरत है। फिर आखिरी दो लाइन है, उसमें क्या कहता है, वो कहता है let them not make me a stone उन लोगों को मेरे पास मत आने देना क्योंकि वो लोग मुझे स्टोन बना देंगे, क्या पत्थर बना देंगे। फिर let them not spill me और मुझे मार के मेरे टुकड़े टुकड़े करके मुझे बिखेर देंगे। अगर ऐसा ही मेरे साथ होने वाला है, आप मुझे ये सब चीज़ों से प्रोटेक्शन नहीं दे सकते, अदरवाइज किल मी, मुझे मार दो। ये पोएम यही खत्म होती है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.